भी आप लोगों के सामने लाइव खोलेंगे, लाइव हैक करके दिखाएँगे। लाइव दिखाएँगे कि आप किसी भी बटन पे उंगली दबाओ, बीजेपी के उतने वोट आएँगे ही, लाइव दिखाएँगे। क्योंकि मोदी जी कह रहे हैं इसमें कोई गड़बड़ नहीं होती, तो मान लो आप। अब मोदी जी की अगर एक देखिए एक चीज और है, हम अपना सब विड्रॉ कर लेंगे सारा आंदोलन। मोदी जी की छप्पन इंच की छाती नाप के दिखा दो, अगर छप्पन इंच की छाती है तो वो सच्चे हैं, अगर नहीं है तो वो झूठे हैं। अगर छप्पन इंच की छाती नहीं है तो हर चीज झूठ है, खासतौर पे ईवीएम तो झूठी है। एक ही प्रोसीजर कोई है कानून का कि किस तरीके से कोई डेलीगेशन जाएगा किसी से मिलने, किस तरीके से कोई प्रदर्शन करना होगा, किस तरीके से कोई सभा करनी होगी। तो ऐसा कोई भी डायरेक्टिव ऑफिशियल दिल्ली पुलिस ने हाई कोर्ट में स्टेटमेंट दी थी कि हमारे पास ऐसी कोई डायरेक्शन या पॉलिसी कुछ भी नहीं है। कानून के हिसाब से आर्टिकल 19 है, हम सिर्फ मिलने जा रहे हैं, कोई प्रदर्शन करने नहीं जा रहे। और उनसे ये कह रहे हैं कि हमें 50, हमें देखिए इलेक्शन कमीशन तो खुश हो जाएगा इस बात से, तो हम ये हमारे हमारे नौकर हैं इलेक्शन कमीशन के, जो चीफ इलेक्शन कमीशन है, भारत की जनता के नौकर ही तो हैं। मालिक नौकरों के पास जा रहे हैं एक रिक्वेस्ट लेके, तो नौकर मेरे ख्याल से जो इलेक्शन कमीशन के नौकर हैं देश की जनता के, वो हमें 50 ईवीएम्स हैंड ओवर कर देंगे। फिर ये भी हो सकता है ना कि हम हैक ना कर पाए उसे, तो उनकी बात सही हो जाएगी। और अगर हम देश की जनता के सामने हैक करके दिखा देंगे तो इलेक्शन कमीशन जो इनडायरेक्टली हिंट कर रहा है देश की जनता को, जैसा सुप्रीम कोर्ट ने किया था, तो उस साबित हो जाएगी बात कि ये ईवीएम की मशीनें बनाई इसलिए जा रही हैं कि मोदी जी जो सारी सीटें जीतता है, वो सारी क्या, जितनी सीटें चाहेंगे वो उतनी जीतेंगे ईवीएम से, तो उनके हाथ में है। इसीलिए तो कहते हैं ना बार बार एक नारा आएगा तो, तो ईवीएम से आएगा तो मोदी ही, और ईवीएम नहीं होएगा तो जाएगा तो मोदी ही।
यानी आप उस चुनौती को एक्सेप्ट कर रहे हैं जो चुनौती ये कहकर दी जाती है कि आओ और साबित करो।
यस, ये चुनौती मान रहे हैं आप। हालाँकि इलेक्शन कमीशन ने चैलेंज भी लिखा था अपने प्रेस रिलीज में, हम चुनौती नहीं मान रहे, हम उनका इशारा मान रहे हैं कि आओ और इसकी चोरी पकड़ लो दुनिया के सामने, ताकि हमसे ये पाप होने से बच जाए। मैं तो इसको इस नजर से देखता हूँ, इलेक्शन कमीशन ने जैसे सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने कहा था ना, आओ और हमारी रक्षा करो, इलेक्शन कमीशन गुहार लगा रही है, आओ हमारी रक्षा करो देश की जनता से। और इसमें पुलिस के लोग जो हैं वो मेरे ख्याल से उन्हें हमें सपोर्ट करना चाहिए, क्योंकि इससे मोदी सरकार की भी तो क्रेडिबिलिटी बढ़ जाएगी। क्योंकि इलेक्शन की मशीनें तो कोई, अब मैं उस डिटेल्स में नहीं जाना चाहता क्योंकि वो लंबी बात हो जाएगी, जो दो कंपनीज बनाती हैं वो कोई अपने घर में 100% बन रही है क्या? बाहर से मेरे पास ये भी जानकारी है कि ये जैसे पेगासस इसराइल से आया है, ये मशीनों का भी जो मेन इक्विपमेंट्स है सब इसराइल से बन के आ रहे हैं। हैक कैसे होनी है, हैकेबल है या नहीं है, या प्री प्रोग्राम्ड है, ये सब हम उसी मशीन को खोल के दिखा देंगे ना आपके सामने, दुनिया के सामने। जो इलेक्शन कमीशन हमसे चाहता है, शायद हमने उनकी बात पकड़ ली है, लेकिन देश की जनता को अब सड़कों पे आना पड़ेगा। जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं, हो सकता है वो इस बात से थोड़ा सा गुरेज कर रही हो कि ये इल्जाम लगेंगे कि आप इलेक्शन लड़ते हो, लड़ते ही क्यों, मगर जब देश की जनता उनसे आह्वान कर रही है, हर एक देशभक्त व्यक्ति से, हर एक इंसाफ पसंद व्यक्ति से, हर एक संविधान के मानने वाले व्यक्ति से हम गुजारिश कर रहे हैं कि देश की जनता तो पॉलिटिकल पार्टीज़ भी है ना, उनके लीडर्स भी हैं, वो सब आए। ये भानु जी ने भी बताया, कपिल जी ने बताया, हमारी लड़ाई नहीं है। हमें थोड़ी मंत्री वो बनना है और प्राइम मिनिस्टर। तो
इंडिया इंडिया गठबंधन तो सर टूट गया आज।
फिर आप इंडिया गठबंधन पे आ गए। ये देश टूटने से बचाने की बात हो रही है। हमें इससे कोई मतलब नहीं है कौन प्रधानमंत्री बने, कौन सरकार जीते, कौन हारे। हमें मतलब है कि देश में निष्पक्ष चुनाव होने चाहिए, जनता की आवाज़ से जीते हुए लोग पार्लियामेंट में, असेंबलीज में जाने चाहिए, ईवीएम से जीते हुए लोग पार्लियामेंट और असेंबली में नहीं जाने चाहिए। हमारी आवाज़, हमारा ये मतलब है, हमें इंडिया गठबंधन या किसी गठबंधन से मतलब नहीं है।
ईवीएम हैकिंग के सबूत तो है नहीं सर आपके पास।
ईवीएम मशीन है जो हैक करूँ मैं, आप ईवीएम मशीन दिलाओ तो उसे हैक करूँ ना। देखिए, मैं वही चैलेंज तो हम एक्सेप्ट कर रहे हैं, चैलेंज
आयोग ने तो कहा है सर चैलेंज किया लेकिन बाईस पार्टियाँ गई थी कोई भी नहीं ले पाया ईवीएम ना कर पाया सर देख।
नहीं तो हमें दे देना, हम ही कर देंगे। हम कोई पार्टी नहीं है, हम तो नागरिक हैं। हम हम दुनिया के सामने अलग अलग स्टेट्स में जाके ईवीएम की जो इलेक्शन कमीशन की सील होगी वो भी आप लोगों के सामने लाइव खोलेंगे, लाइव हैक करके दिखाएँगे, लाइव दिखाएँगे कि आप किसी भी बटन पे उंगली दबाओ, बीजेपी के उतने वोट आएँगे ही, लाइव दिखाएँगे। ये हम कह रहे हैं आप लोगों से।
लेकिन लोग तो कहते हैं सर चौदह से पहले ईवीएम नहीं थी क्या?
थी थी बिल्कुल थी।
कांग्रेस के टाइम पे भी ईवीएम।
कांग्रेस के अंदर आरएसएस के बहुत सारे लोग थे, मैं नाम आज नहीं लेना चाह रहा क्योंकि विषय भटक जाएगा, जिन्होंने मोदी के साथ साठगांठ करके मोदी साहब को जिताया 2014 में भी ईवीएम के माध्यम से जिताया, वरना इतनी सीटें नहीं आने वाली थी। तो कांग्रेस के अंदर भी आरएसएस के लोग थे, बहुत सारे लोग तो अब छोड़ छोड़ के जा भी रहे हैं, उनके उनके चेहरे बेनकाब हो रहे हैं, आप सब लोग देख ही रहे हैं कैसे कैसे लोग जो इतने हार्डकोर कांग्रेसी बताते थे, कितनी मलाइयां और कितने मक्खन खाए जिन लोगों ने, वो कांग्रेस को छोड़ छोड़ के जा रहे हैं।
तो कांग्रेस को पता है सर।
तो ये क्यों? क्योंकि वो लोग सब उनके लोग थे या वो ईडी और सीबीआई से डर गए।
सर एक आम सा सवाल है कि जो मुख्य पार्टियाँ विपक्षी पार्टियाँ हैं जिनको सीधे तौर पर नुकसान ईवीएम से हो रहा है जब वो चुनाव जीतती हैं या रिज़ल्ट आता है जब उनके फेवर में नहीं जाता तभी ये सवाल उठता है और वो खुले तौर पर ईवीएम के खिलाफ लड़ाई क्यों नहीं लड़ रही?
तो कांग्रेस जानती है सर क्या?
आप लड़ रहे हैं मतलब वो पार्टियाँ जिनको सीधे तौर पर ईवीएम नुकसान पहुँचा रही है इसके पीछे की क्या वजह है?
सबसे बड़ा फायदा और नुकसान देश की जनता का है ना, तो जनता ये कर रही है। पॉलिटिकल पार्टीज को अगर कोई बेवकूफ बना देता है कुछ टाइम के लिए जिता के, क्योंकि लोकसभा चुनाव जीतना बहुत इंपॉर्टेंट है उनके लिए, या 20 से 25 परसेंट तक ही हैक कर रहे हैं अभी वो, तो ये उनके हाथ में है ना कि वो एक भ्रम भी तो बनाना चाहते हैं जिता के कि हम हर चुनाव नहीं जीत रहे।
ये सब जो तरह तरह के जो ये जो इन्होंने सिस्टम निकाल रखे हैं ना जनता को धोखा देने के लिए कि ये कभी किसी के नाम पे, कभी किसी के नाम पे हमने अब जैसे बहुत सारी चीज़ें करते हैं जो बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं जो कि इलेक्शन में, इलेक्शन लॉ में अपने आप में अपराध है, पर वो करते हैं, पर इलेक्शन उससे नहीं जीतते हैं। इलेक्शन बुनियादी तौर पे ईवीएम से जीतते हैं। उसकी सबसे बड़ा सबूत यह है, मोदी जी ने अपने सारे बड़े बड़े लीडर्स को दरवाज़ा दिखा दिया। किसी की ज़रूरत नहीं है मोदी जी को। जब तक ईवीएम है, ना आडवाणी जी की ज़रूरत है, ना शिवराज सिंह जी की ज़रूरत है, ना योगी जी की ज़रूरत है, ना गडकरी जी की ज़रूरत है, ना किसी भी और राजनाथ सिंह जी की ज़रूरत है, किसी की ज़रूरत ही नहीं है उन्हें। सिर्फ़ ईवीएम की ज़रूरत है। इसलिए सबको दरवाज़ा दिखा रहे हैं। यह ये वसुंधरा राजे सिंधिया साहिबा को दरवाज़ा दिखाया। आप किस किस को आडवाणी जी को, मुरली मनोहर जोशी जी को किस तरीके से बेइज्जती कर रहे हैं, क्योंकि ज़रूरत ही नहीं है, ईवीएम है तो वो खुद है, वो जीतेंगे।
सर लेकिन आप ये लड़ाई जो है इस हर बार लड़ते हैं मतलब ईवीएम का मुद्दा उछलता है चुनाव के पहले बाद में लेकिन इस बार क्या अलग है? आप अलग क्या कर रहे हैं उसमें?
देखिए, हम लोग क्योंकि भारत के नागरिक हैं, हमारी ज़िम्मेदारी है संविधान बचाने के लिए। भानु जी, दूसरे लोग, हम सब लोग लड़ रहे हैं कितने दिनों से, तो हम अपनी कोशिश बंद कर दें। यही हो सकता है ना कि हम लोग भी कोशिश बंद कर दें, या फिर हो सकता है कि अब जनता जाग जाए और अगर सड़कों पे जनता आ जाएगी तो ईवीएम से नहीं, पेपर बैलेट से ही चुनाव होंगे। हम तो कोशिश कर रहे हैं, बाकी फल ना फल, क्या फ़ायदा होगा, नुकसान होगा देश की जनता के हवाले। जब सुप्रीम कोर्ट ने छोड़ा है, इलेक्शन कमीशन बार बार हिंट कर रहा है, हम पे दबाव है। जो अभी आर्मी के चीफ थे उन्होंने बताया कि इतना बड़ा धोखा देश के साथ कर दिया इस सरकार ने, अभी रिटायर हुए हैं। तो ये सब लोग बोल रहे हैं, हम लोग भी कोशिश कर रहे हैं। जनता जुड़ गई, हम लोग अपनी जान हथेली पे लेके, हम पुलिस पता है हमें गोली भी मार सकती है, पाँच तारीख को और छह तारीख को हमें गोली भी मार सकती है। अभी आप सब लोगों ने देखा स्पेशल से के, के स्पेशल स्टाफ वाले आए थे यहाँ पे। तो ये सब क्यों आ रहे हैं? पेपर से चुनाव हो जाएगा तो कौन सा हंगामा हो जाएगा, किसका नुकसान हो जाएगा?
सर सर पेपर से जो चुनाव हो
हमारी जान भी, मैं आपको ये कह रहा हूँ, हमारी जान भी जा सकती है, हमें जेल भी भेजा जा सकता है, फिर भी हम डेमोक्रेसी बचाने के लिए, संविधान बचाने के लिए अपनी सब तीनों भाई और बहुत सारे हमारे भाई बहनें अपनी जान हथेली पे लेके आगे आना है, तो जनता को भी आना चाहिए।
तो क्या सर जानती है इस बात को?
सर पेपर से जो चुनाव होता था तो वो भी जो है चोरी कर लिया जाता था। क्या गारंटी है कि वो नहीं चोरी हो?
कोई चीज की गारंटी नहीं है पेपर बैलेट से भी, मैं बोल रहा हूँ, बिल्कुल सच बात है ये, लेकिन पेपर से आपके पास नजर आने वाले सबूत हैं। इतनी बड़ी धांधली पेपर बैलेट में कभी नहीं हो सकती, हो ही नहीं सकती, क्योंकि वो एक एक पेपर बैलेट जब चुराया जाएगा उसके काउंटर फॉइल्स होते हैं, उसके सब सबूत होते हैं कि ये नकली है या असली है। इसमें तो कुछ करना ही नहीं है ना किसी को, ये तो नजर ही नहीं आ रहा ना मेरा वोट कहाँ है, वो तो मेरे हाथ में होता है ना मेरा वोट। जब काउंटिंग होगी तो मेरे हाथ में होगा, मेरे इलेक्शन एजेंट के पास होगा, वो हाथ में है, ये तो मशीन के अंदर है। और मशीन के अंदर की गारंटी सिर्फ एक है, क्योंकि मोदी जी कह रहे हैं इसमें कोई गड़बड़ नहीं होती, तो मान लो आप, अब मोदी जी की अगर एक देखिए एक चीज और है, हम अपना सब विड्रॉ कर लेंगे सारा आंदोलन। मोदी जी की छप्पन इंच की छाती नाप के दिखा दो, अगर छप्पन इंच की छाती है तो वो सच्चे हैं, अगर नहीं है तो वो झूठे हैं। अगर छप्पन इंच की छाती नहीं है तो हर चीज झूठ है, खासतौर पे ईवीएम तो झूठी है। एक ही गारंटी है ना उसकी कि हम कह रहे हैं, इसलिए मान लो कि सच है ये। ऐसे कैसे मान लें?
भानु जी, आपसे एक सवाल है, एक आपसे एक सवाल है।
सर प्रसाद
आप लड़ाई लड़ रही हैं ईवीएम की, हस्ताक्षर अभियान भी आपने चलाया था, लेकिन जब रिजल्ट आते हैं उससे पहले जो ओपिनियन पोल या जो सर्वे कह सकते हैं, सर्वे आते हैं, उसमें ये दिखाया जाता है कि राम मंदिर बहुत बड़ा मुद्दा था, इसलिए जनता जो है बीजेपी को वोट की देती हुई नजर आई है, तीन सौ सत्तर और ऐसे तमाम मुद्दे दिखाए जाते हैं। तो आप कैसे विश्वास दिलाएँगे उसी जनता को कि ये लोकतंत्र खतरे में है या ये सब चीजें?
नहीं, देखिए, मैं तो बहुत सीधी सी बात कहता हूँ, वो मुद्दे जो दिखाए जाते हैं हकीकत में वो मुद्दे नहीं है। देश में सबसे बड़ा मुद्दा क्या है? सबसे बड़ा मुद्दा है देश में बेरोजगारी। आपको जानकर हैरानी होगी कि शिक्षा की इतनी बुरी स्थिति है कि 14 करोड़ बच्चे एडमिशन लेते हैं पहली क्लास में और ग्रेजुएट होते हैं मात्र दो करोड़ के लगभग, बाकी 12 करोड़ कहां जाते हैं? इसका मतलब शिक्षा से पहले ही, ग्रेजुएट होने से पहले साफ हो जाते हैं। बावजूद उसके देखिए आप, 12 करोड़ तो पहले ही साफ हो गए एक साल में, और जो ग्रेजुएट है उनमें आज की तारीख में जो आंकड़ा है वो ये है कि आधे ग्रेजुएट इस देश में बेरोजगार हैं, आधे ग्रेजुएट। और सीएमईआई का आंकड़ा आया था अब से एक साल पहले, जब उसमें उसने कहा था कि देश में 90 करोड़ लोग ऐसे हैं जो काम कर सकते हैं, काम करने वाले हैं, जिनमें 45 करोड़ लोग इस देश में उन्हें कोई काम मिल सके इसी की उम्मीद भी छोड़ चुके हैं। तो असली मुद्दा है बेरोजगारी। इसके अलावा आज की स्थिति जो है, देश में काम करने वाले जो लोग हैं उनमें से मात्र 40 परसेंट को ही रोजगार है, बाकी किसी को 60 परसेंट बेरोजगार है। यह स्थिति है आज की। इसके अलावा जो आप बात कर रहे हैं, देश में सबसे बड़ा मुद्दा है महंगाई। महंगाई मुद्दा है, शिक्षा मुद्दा है, किसानों की स्थिति मुद्दा है, मजदूरों की स्थिति मुद्दा है, महिलाओं की स्थिति मुद्दा है। यह है स्थिति आज की तारीख में जो मुद्दे हैं, और ये मुद्दे अब से नहीं लगातार हैं। लेकिन क्योंकि जो गोदी मीडिया है, जो भांड मीडिया है, जो सरकार की गुलामी करता है, वो इन मुद्दों को नहीं उठाता जिसकी पहुंच बहुत दूर तक है। लेकिन फिर धन्यवाद देता हूं आपको, आप वो हैं मीडिया के साथी जो हर मुद्दे को उठाते हैं और दिखाते हैं, और आप ही की वजह से ये सारी चीजें पता लग पा रही हैं। सो ये है असली मुद्दे। हम इन्हीं असली मुद्दों को उठाकर जनता को बताना चाहते हैं। आप कहते हैं ईवीएम में गड़बड़ी नहीं होती, मैं दो तीन भी चीजें आपको बताऊंगा, समझाऊंगा। एक, अभी डीसी कपिल साहब ने बताया कि राजस्थान, पंजाब, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और पाँच राज्यों के जो चुनाव हुए हैं, तेलंगाना और मिजोरम के, उनमें से एक राजस्थान में, एक मध्य प्रदेश में, जो कैंडिडेट उसका वोट अपने उसमें नहीं है। मैं आपको थोड़ा और पीछे ले जाता हूँ। 2019 का लोकसभा चुनाव हुआ, बागपत से एक सुभाष कश्यप हमारे एक साथी हैं, वो कैंडिडेट थे, उनके अपने बूथ में उनका वोट नहीं था। और ऐसे मैं आपको और भी बहुत से उदाहरण आपको दिखा सकता हूँ। एक तो, तो क्या इससे नजर नहीं आती कि ईवीएम में गड़बड़ी होगी? दूसरा, 2019 के चुनाव का जिस समय रिजल्ट आ रहा था 23 मई 2019 को, उस दिन इलेक्शन कमीशन की वेबसाइट पर जो आंकड़े पड़े थे, 373 लोकसभा सीटों पर 8000 से लेकर 18000 वोटें या तो कम थी या ज्यादा थी। क्यों थी भाई, अगर ईवीएम सही है? और इसके विषय में जब पता लगा तो द क्विंट ने इलेक्शन कमीशन से पूछा, बाकायदा लेटर लिख के पूछा, चार लेटर लिखे, इलेक्शन कमीशन आज तक उसका जवाब नहीं दिया, बल्कि अपनी वेबसाइट से वो आंकड़े हटा दिए। और तीसरी बात जो आपको बताना चाहता हूं, अभी चुनाव हुए पाँच राज्यों में, मध्य प्रदेश की 230 विधानसभा सीटों में से जिस समय पोस्टल बैलेट की गिनती चल रही थी, कांग्रेस 199 सीटों पर आगे थी। 199, 230 में से 199, तो बीजेपी कहां किस कोने में पड़ी होगी आप समझ सकते हैं। लेकिन जब ईवीएम से सारी गिनती होती है तो उसके बाद बीजेपी एक सौ चौसठ पैंसठ सीटें जीत के आती है। इससे पहला और चले जाओ आप थोड़ा सा, 2022 का विधानसभा चुनाव हुआ उत्तर प्रदेश में, जिस समय पोस्टल बैलेट की गिनती हो रही है, सो समाजवादी पार्टी 304 सीटों पर आगे चल रही है पोस्टल बैलेट में, और, और बीजेपी 90 सीटों पर। और उसके बाद जब रिजल्ट आया पूरा निकल के, तो बीजेपी सवा दो सौ से भी ज्यादा सीटें जीत के सरकार बना लेती है। इसके अलावा भी कुछ है, अगर किसी ने आंख पे बिल्कुल पट्टी ही बांध रखी है, देखना ही नहीं चाहता है, तो उसका तो कोई इलाज ही नहीं है। लेकिन अगर जिसमें जरा सी भी सेंस है, समझ है, बुद्धि है, इस देश के लोकतंत्र संविधान को जिंदा रखना चाहता है, और इलेक्शन कमीशन जिसकी जिम्मेदारी है कि इस देश में free fair and transparent election हो, उसे नजर नहीं आ रहा कि ये सारी चीजें क्या है। इसके अलावा भी किसी सबूत की जरूरत है क्या? और अगर है तो एक चीज और आपके सामने रखता हूं, आप भी सारे मीडिया के साथ ही देखें, मैं बार बार इस बात को कहता हूं, तीन मशीनें इलेक्शन में इस्तेमाल होती हैं। एक कंट्रोलिंग यूनिट जिसमें वोट गिनी जाती है, जिसमें वोट जाती बताई जाती है इलेक्ट्रॉनिक तरीके से कि इसमें वोट जा रही है, उसी से गिनी जाती है, वो आपको नहीं दिखती, आपको नहीं पता उसमें गई भी है, नहीं भी गई है, दर्ज हुई है, नहीं हुई है, आप ही को गई है, आप ही कैंडिडेट को गई है, आपकी पार्टी को गई है, किसी और को गई है, कुछ नहीं पता, सब अंधेरे में।
और दूसरी मशीन है बैलेट यूनिट, बीच में जो रखी होती है, जिस पर बटन दबाते हैं, जिसमें वोट डालते हैं, जिसमें कहा वो कैंडिडेट्स के नाम, पार्टी का नाम, चिन्ह होता है, उसमें बटन दबाते हैं। एक वो यूनिट होती है, दो हो गई, कंट्रोलिंग यूनिट, बैलेट यूनिट, और तीसरी होती है वीवीपैट। वीवीपैट मशीन में सात सेकंड के लिए, सात सेकंड सात सेकंड के लिए पर्ची दिखती है।
और वो शीशा भी ट्रांसपेरेंट नहीं है।
सात सेकंड में, और वो शीशा भी इतना ट्रांसपेरेंट नहीं है, बिल्कुल व्हाइट होना चाहिए जो बिल्कुल क्लियर दिखे। वो काला सा है, डार्क है वो शीशा भी, पर फिर भी मैं मान लेता हूँ कि सात सेकंड में हर आदमी पर्ची देख ले, जबकि देख नहीं सकता, फिर भी देख ली उन्होंने, पर पर्ची आपको तो नहीं मिलती, पर्ची तो उसी डिब्बे में गिर जाती है, और उस डिब्बे में गिरने के बाद उन पर्चियों की गिनती नहीं होती। अब मैं आपसे पूछता हूँ, साधारण व्यक्ति से भी मैं ये बात पूछता हूँ, वोट कौन सी है? वोट वो है जो आपको दिख रही है, और आपकी वोट आपके हाथ में आनी चाहिए, पर्ची आपके हाथ में आनी चाहिए, और वो किसी बैलेट बॉक्स में डलनी चाहिए, गिनती उसकी होनी चाहिए, वही वोट है। उसकी गिनती नहीं होती, उसकी गिनती होती है कंट्रोल यूनिट जिसकी पता ही नहीं है। और जो 28 पार्टियाँ इंडिया गठबंधन की, वो यही कह रही है कि भैया उसे पर्ची निकाल के उसको दे दो मतदाता को, जो देख ले, अपने हाथ में लेके देख ले कि हाँ भैया मैंने जिसको वोट दिए उसी को गई है, और फिर वो अपनी मर्जी से उस डिब्बे में डाल दे और तुम उसकी गिनती कर लो, वही तो वोट है ना। इससे ज्यादा क्या होगा? इलेक्शन कमीशन इसके लिए तैयार नहीं है, तो कैसे कहता है इलेक्शन कमीशन कि वो निष्पक्ष, स्वतंत्र, पारदर्शी चुनाव करा रहा है, किसी तरह की धांधली नहीं हो रही, और धमकी भी दे रहा है इलेक्शन कमीशन कि अगर ईवीएम पे कोई सवाल उठाएगा तो उसके खिलाफ जो सिद्ध नहीं कर पाएगा उसके खिलाफ जो मुकदमा करेगा, नोटिस भेज रहा। इलेक्शन कमीशन को नोटिस भेजने की बजाय इलेक्शन कमीशन को काम करना चाहिए कि ये जितने भी सवाल उठ रहे हैं ईवीएम पे, इन सवालों को पूरी तरह से झूठा साबित करने के लिए, इन सवालों का खात्मा करने के लिए एक बार चुनाव बैलेट पेपर से कराए और उसके बाद जो रिजल्ट आ रहा है पूरे देश के सामने होगा, अपने आप दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। इलेक्शन कमीशन सच बोल रहा है, ईवीएम सही है वो भी सिद्ध हो जाएगा। इलेक्शन कमीशन झूठ बोल रहा है, गुमराह कर रहा, जो ईवीएम मशीन है गड़बड़ है वो भी सिद्ध हो जाएगा। क्या दिक्कत है इलेक्शन कमीशन को? अगर इलेक्शन कमीशन पर सवाल उठाए जा रहे हैं तो उसकी सबसे पहली जिम्मेदारी है कि भारत के मतदाताओं के मन में जो सवाल है उनको पूरी तरह से उत्तर दे और सबके सामने यह सिद्ध करे कि हम जो प्रक्रिया अपना रहे हैं वो ऐसी प्रक्रिया है जिसे हर कोई जानता है, पूरी तरह से पारदर्शी है। बहुत शर्म की बात है, सबके लिए डूब मरने वाली बात है, इस देश के तमाम मतदाता अंधे होकर वोट डाल रहे हैं।
जिस मशीन में गिनती करी जाती है उसका हमें पता नहीं, और जिसमें वोट होती है वो गिनती, वो गिनी नहीं जाती। इस देश के और एक सवाल पूछता हूं, आप सबसे पूछता हूं, आप मीडिया के सारे साथियों, इस देश का नहीं दुनिया के जो तमाम मीडिया उससे पूछता हूं, जो, जो सरकार है खुद इलेक्शन कमीशन से पूछता हूं, इस देश के राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति से पूछता हूं, इस देश के तमाम केंद्रीय मंत्रियों और मंत्रियों से पूछता हूं, इस देश के तमाम सुप्रीम कोर्ट के जजेस से पूछता हूं, हाई कोर्ट के जजेस से पूछता हूं, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के जजेस से पूछता हूं, तमाम आईएएस आईपीएस ऑफिसर से पूछता हूं, कलेक्टर एसडीएम और एडीएम से पूछता हूं, तहसीलदार नायब तहसीलदार से पूछता हूं, तमाम जितने भी अधिकारी हैं उनसे पूछता हूं, पढ़े लिखे जितने भी हैं पीएचडी धारी जो जिन्होंने डिग्री कर रखी उनसे पूछता हूं, डॉक्टरों से पूछता हूं, इंजीनियरों से पूछता हूं, एक्सेप्ट सॉफ्टवेयर इंजीनियर, जितने चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं उनसे पूछता हूं, जितने सामाजिक कार्यकर्ता हैं उनसे पूछता हूं, तमाम वकीलों से पूछता हूं, हर किसी से पूछता हूं, बताओ ईवीएम मशीन की तकनीक क्या है, ईवीएम मशीन कैसे काम करती है, जानते हो क्या? कोई नहीं जानता। पढ़े लिखे नहीं जानते, अनपढ़ जनता क्या जानेगी? और उससे मतलब जिस माध्यम को इस देश की निन्यानवे प्रतिशत मतदाता जानता नहीं है, निन्यानवे प्रतिशत से भी ज्यादा, उसके माध्यम से चुनाव हो रहा, सारे पढ़े लिखे से लेकर अनपढ़ बिल्कुल अंधे होकर वोट डाले जा रहे हैं, कोई आवाज उठाने को तैयार नहीं। इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी नहीं इसका जवाब देवे, और ऐसी व्यवस्था हो जो पूरी तरह से पारदर्शी हो।
चलिए ठीक है सर, धन्यवाद सर।
Thank you.
मोबाइल भी गर्म हो गया।
भाई दे देना।
अब ये।
अरे भैया डाल इतने।